Hello friends, Astha trade से मैं अरुण आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि Astha trade में हम withdrawal कैसे कर सकते हैं। एक्चुअली Astha trade में किसी भी एप्लीकेशन में withdrawal का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, मतलब ना कि ओडिन डाइट में, ना ही मोबाइल एप्लीकेशन में, ना ही HTML net में। तो प्रोसेस कुछ ऐसा है कि सबसे पहले हमें asthatrade.com website open करना होगा। आप ये सेम प्रोसेस आपके मोबाइल से भी कर सकते हैं और PC से भी कर सकते हैं। asthatrade.com website open करने के बाद हमें मेन्यू में जाना होगा। मेन्यू में जाने के बाद हमारे पास ऑप्शन आएगा withdrawal का। ये देखिए, ये withdrawal ऑप्शन है। जैसे ही हम withdrawal पे जाएंगे तो यहाँ पर withdrawal में यहाँ पे सबसे पहले हमें अपना एक्सचेंज सिलेक्ट करना होगा। अगर हमारा इक्विटी से पेमेंट विड्रॉ करना है तो NSE select करना होगा, कमोडिटी से विड्रॉ करना है तो यहाँ MCX select करना होगा। तो हमने यहाँ पे NSE select कर लिया है। नेक्स्ट हम अपना क्लाइंट कोड डालेंगे। हमारा क्लाइंट कोड यूज़र आईडी ये हमने यहाँ पे डाल दिया है। उसके बाद फिर हमें अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। जो भी हमारा मोबाइल नंबर है, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या अनरजिस्टर्ड मोबाइल नंबर हम डाल सकते हैं, जिस पे भी हमें नोटिफिकेशन चाहिए। Then फिर हम यहाँ पर अमाउंट डालेंगे, कितने अमाउंट का हमें withdrawal रिक्वेस्ट देना है। वो withdrawal रिक्वेस्ट अमाउंट डालने के बाद यहाँ पर हम कैप्चा सबमिट करके और फिर सबमिट बटन पे टच कर देंगे। हमारे पास तुरंत मैसेज आ जाएगा कि आपकी रिक्वेस्ट जो है वो प्रोसेस में है और then आपकी रिक्वेस्ट प्रोसेस होगी। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ कि इसके टाइमिंग्स क्या हैं। इक्विटी के अंदर शाम को 5 बजे से पहले पहले, वर्किंग डेज़ में शाम को 5 बजे से पहले पहले आपको रिक्वेस्ट देना होगा और सेम डे ही आपके खाते में 7 से 8 बजे के बीच में पैसा डिपॉजिट कर दिया जाएगा। आप अपने अकाउंट में चेक कर सकते हैं। कमोडिटी का जो टाइम है, कमोडिटी का टाइमिंग है आज सुबह 8 से नेक्स्ट डे 8 बजे तक। तो वो इस समय के बीच में आप कभी भी रिक्वेस्ट देंगे वो नेक्स्ट डे 12 बजे के बाद ही आपके अकाउंट में क्रेडिट होगा। तो अगर आप अगले दिन सुबह 7 बजे रिक्वेस्ट देते हैं तो भी उसी दिन सेम डे आपके खाते में 12 बजे तक, 12 से 2 के बीच में आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे।